आज ना कुछ हेल्दी और टेस्टी खाने का मन कर रहा था तो सोचा कि मखाने की भेल बनाते हैं, जो खाने में टेस्टी भी लगे और हेल्दी भी हो। इसे बनाएँगे एक डिफरेंट स्टाइल में, जो हमारे सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद हो और बच्चों को भी और बड़ों को भी बहुत पसंद आए। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं ये चटपटी भेल कैसे बनती है। सबसे पहले मैंने लिए हैं रोस्टेड मखाने, बिस्किट, नमक, namkeen. अब सबसे पहले हम एक बाउल में सब कुछ ट्रांसफ़र कर लेंगे। मखाने डाले हैं मैंने, उसमें क्रशीज़, बिस्किट, भेल, namkeen, थोड़े से चॉप किए हुए प्याज, टमाटर, थोड़ा सा नमक, काली मिर्च और अपने टेस्ट के हिसाब से आप मसाले डाल लीजिए। इसके बाद डाले हैं मैंने इसमें हेल्दी हेल्दी बॉयल किए हुए काले चने। आप वाइट चने भी ले सकते हैं और थोड़ा सा डाल दिया खट्टे से टेस्ट के लिए नींबू का रस। इसके बिना तो टेस्ट नहीं आएगा ना। अब हम भेल बना रहे हैं तो उसके लिए कॉर्न भी बनाना बहुत ज़रूरी है। कॉर्न के बिना तो भेल का पता भी नहीं लगता। तो मैंने ये कॉर्न की शेप में एक papad बनाकर इस papad को मैंने कॉर्न की शेप दे दी है और इसको हम टूथपिक लगाकर माइक्रोवेव कर देंगे थर्टी सेकंड के लिए। उसके बाद हमारा कुछ इस तरह से ये कॉर्न तैयार हो जाएगा। अब इस कॉर्न के अंदर हम बची हुई भेल को भर लेंगे। भेल को कॉर्न के अंदर डालने के बाद हम इसे अपने बाउल में सेट कर देंगे और ऊपर से लगाएँगे कुछ पुदीने के पत्ते, जिससे कि हमारी भेल एकदम से बढ़िया और यम्मी खाने में भी टेस्टी लगे। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बच्चे इसे बहुत खुश होकर खाएँगे। बनाएँ, खाएँ और सबको खिलाएँ। और आपकी भेल कैसी बनी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। Thank you.